ओम नमः शिवाय। हाय दोस्तों, मैं हूँ राहुल चौहान और आज हम खेलने वाले हैं माइनक्राफ्ट पॉकेट एडिशन में वन ब्लॉक माइनक्राफ्ट। और मैं वन ब्लॉक माइनक्राफ्ट को कंप्लीट करूंगा और इस पूरी सीरीज में आप लोगों को बहुत मजा आएगा। तो ये रहा हमारा सबसे पहला ब्लॉक, अभी तोड़ते हैं इसको। ये उम्मीद नहीं की थी मैंने। अब यार दूसरे ब्लॉक को तोड़ेंगे ना तो तब भी तो नीचे गिरेंगे, अब क्या होगा? तो सबसे पहले तो रिस्पॉन लेते हैं। तो चलो ये तो सही है, जो मैंने डर्ट का ब्लॉक तोड़ा था ये मुझे मिल चुका है। अब इसको साइड में लगा के इस लकड़ी के ब्लॉक को तोड़ते हैं। मेरे ख्याल से यहाँ पे डर्ट ब्लॉक और स्टोन ब्लॉक थोड़ा मुश्किल मिलेंगे और कम मिलेंगे। तो ये हमारा लेवल वन है जिसका नाम है फॉरेस्ट। और वन ब्लॉक माइनक्राफ्ट में टोटल दस लेवल है। और जैसा इसका नाम है, नाम से ही पता चल रहा है कि और मजा आ गया। मुझे स्टार्टिंग में एक तिजोरी मिल चुकी है। अभी देखते हैं इसके अंदर क्या है। और इसके अंदर एक गुलाबी फूल, एक सफेद फूल, एक और फूल, एक और फूल, दो गाजर, दो आलू, एक डंडा। पर वैसे फूल को लगाने का कोई फायदा नहीं है शायद, क्योंकि फूल तो शायद बड़े नहीं होते होंगे और उनका पौधा भी छोटा ही रहता होगा। हाँ वैसे सजावट के लिए बाद में इस्तेमाल कर सकते हैं, पर स्टार्टिंग में मुझे नहीं लगता है कुछ खास इस्तेमाल इनका होता होगा। तो अभी हम लेवल वन पे है और इसमें डर्ट ब्लॉक्स और लकड़ी वाले ब्लॉक्स ज़्यादा मिलेंगे। तो अब मेरे पास पांच डर्ट के ब्लॉक्स हो चुके हैं। तो अब थोड़ा अपने एरिया को चौड़ा करते हैं। और इससे फायदा हुआ कि अगर भूल चूक में कोई ज़ॉम्बी वॉम्बी स्पॉन हो गया तो मैं गेम नहीं हार जाऊंगा। और मेरे ख्याल से अभी मुझे चेस्ट भी लगा लेनी चाहिए यहाँ पे। और इससे ये होगा अगर मैं जोश जोश में नीचे गिर गया तो मेरे सारे सामान गुम नहीं होंगे। जो छोटा मोटा खजाना मेरे पास था मैंने वो सब कुछ रख दिया है। अब मेरे हाथ में सिर्फ एक डर्ट का ब्लॉक है। तो अब तोड़ते हैं ब्लॉक लगातार। और मुझे मिल चुका है एक डर्ट का ब्लॉक, एक और डर्ट का ब्लॉक, और मुझे मिल चुका है एक पंपकिन का ब्लॉक। और सीरियसली ये भी यूजलेस है गेम में, मुझे नहीं लगता इसका कोई काम होगा। और यहाँ पे एक प्यार सा खरगोश आ चुका है। चल भाई आगे से हट जा, मैं ब्लॉक्स की माइनिंग कर रहा हूँ यहाँ पे। और यहाँ साइड में मैंने एक ब्लॉक लगा दिया ताकि ये नीचे ना गिर जाए। पर ये तो हमारी चेस्ट के ऊपर बैठा है और ये बिल्कुल सुरक्षित जगह बैठा है। चलो इसी बहाने थोड़ा प्लेटफॉर्म ही बड़ा कर लेता हूँ। अब सही लग रहा है। शायद कुछ ब्लॉक्स को मुझे चेस्ट के आसपास भी लगाना चाहिए। और ये है मेरा अब तक का खजाना। अभी मेरे हाथ में सिर्फ डर्ट है और मैंने स्टिक भी अंदर रख दी है। चलो यहाँ मैं कम से कम अकेला तो नहीं हूँ। तो अभी के लिए मैंने कुछ ऐसा जुगाड़ किया है और मुझे तो ये बढ़िया लग रहा है। और जब मैं ब्लॉक्स को लगा रहा था वो खरगोश अपने आप ही बोर होकर कूद गया। और ये हमारी पहली रात है। एक क्राफ्टिंग टेबल सही रहेगी इस रात के लिए। और अब यहाँ पर एक पिकैक्स और एक एक्स बना लेता हूँ। और मैंने इनको चेस्ट में रख दिया है शांति से। अभी करते हैं माइनिंग। और ये बारिश को देख के मुझे जी टी ए डेफिनेटिव एडिशन की याद आ रही है। जब तक उन लोगों ने उसको फिक्स नहीं किया था उसमें बिल्कुल ऐसी बारिश होती थी। तो अब तक मैंने 90 ब्लॉक्स को माइन कर लिया है और अब वक्त है थोड़े यहाँ पे लकड़ी लगाने का। और मैं स्लैब बनाकर इनको लगा रहा हूँ ताकि इनके ऊपर ज़ॉम्बीज स्पॉन ना हो। पर घाटा बहुत हो रहा है इसमें। एक दो मैंने डट के ब्लॉक्स हटाए तो वो नीचे ही निकल लिए। खैर अब क्या किया जा सकता है। तो यार काफ़ी कुछ अपडेट कर लिया, अब इनको रखते हैं वापस और देते हैं माइनिंग पे ध्यान। तो वैसे क्या आप लोग गैस कर सकते हैं कि हंड्रेड वाला कौन सा ब्लॉक होगा? और ये 96 वाला भी मिल गया, 97 वाला भी मिल गया, 98, 99 और ये 100 वाला डर्ट वाला ब्लॉक निकला। तो चलो यार अपने एरिया को थोड़ा और बड़ा करते हैं। लाल के दो और स्लैब लगाकर मैं पीले वाले ही लगाऊंगा, क्योंकि लाल वाली लकड़ी मुझे कम मिल रही है और पीले वाली धड़ाधड़ मिल रही है।
कितना बढ़िया लग रहा है यार, हमने अपना बेस कितना ज़्यादा सही कर लिया है। पहले तो बिल्कुल ये कुछ नहीं था, हमारा अभी भी कुछ नहीं है, पर पहले इसके मुकाबले तो बहुत सही लग रहा है। तो इसकी साइड में मैंने लकड़ी की स्लैब लगा दी है, अब ये और ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। चेस्ट की जगह बदलती है, इसको मैं क्राफ्टिंग टेबल के पास रखता हूँ। फिर वहाँ पर रखने के बाद मैं इसको काफ़ी दिनों तक तो छेड़ूंगा नहीं, एक ही जगह शांति से पड़ी रहेगी। और अगर एक और चेस्ट मिल जाती है फ्यूचर में तो मैं इसको चौड़ा भी कर लूँगा, साइड में एक और प्लैंक लगा के, और इसके ऊपर एक नई चेस्ट रख के। ये हाथ नहीं हथौड़ा है। और यहाँ पे स्पॉन हो चुका है एक काले रंग की भेड़। फाइनली दो घंटे मेरी माइनिंग वाली जगह के ऊपर खड़े होने के बाद ही वहाँ से हट रही है। अब करेंगे तगड़ी वाली माइनिंग, इसी के साथ साथ हमारे हाथ भी तगड़े होते रहेंगे। यहाँ आसमान में जगह नहीं है तो ये मेरे सर पे चढ़ रही है, अगर हम जमीन पे होते तो ये मेरे आसपास भी ना भटकती। चलो डेढ़ सौ ब्लॉक्स तो मैंने माइन कर लिए हैं। मैं ही दूर हट जाता हूँ, कहीं इधर उधर कूद ना जाए। साइड से धक्का दूंगा मैं इसको ताकि मेरे पीछे गिरे चुपचाप से, और दे दिया धक्का। अब मौके का फायदा उठा के थोड़ी बहुत माइनिंग कर लेते हैं। जब तक वो आएगी पचास साठ ब्लॉक्स तो मैं, अरे इसकी प्रॉब्लम क्या है, कुछ वैल्यूबल मिल जाए तो मज़ा आ जाएगा। और ये वैल्यूबल तो है, पर अभी मैं रखूँगा कहाँ इनको। चलो थोड़ी बहुत माइनिंग ही कर लेता हूँ, अगर ये मेरे आसपास खड़ी रहेगी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। पर जब ये सौ डेढ़ सौ ब्लॉक्स छोड़ने के बाद सिर्फ एक ही ब्लॉक के ऊपर चढ़ती है तब प्रॉब्लम आती है। अरे दोनों आगे एक साथ ही हो क्या रहा है, मुझे ही पीछे हटना पड़ेगा। अब आया मजा। और यहाँ पे मुझे मिल चुका है एक चेस्ट जिसके अंदर एक वाटर बकेट है, एक बर्फ का टुकड़ा है और दो पेड़ भी है, तीन बीज है और दो आलू है। ये था कुछ जबरदस्त माल जो मुझे चाहिए था, तो मैंने सब सामान ले लिया है इसका। और यहाँ पे मैं दूसरे लेवल पे पहुंच चुका हूँ, अंडरग्राउंड। और पत्थर आना शुरू हो गए हैं और शायद इसी लेवल पे ज़ॉम्बीज भी आना शुरू होंगे। सबसे पहले तो चेस्ट को थोड़ा चौड़ा करते हैं, काफ़ी पतली लग रही है। अब मजा आएगा इसको साइड में रखने के बाद। और अभी ये कितनी बढ़िया लग रही है, असली फीलिंग आ रही है चेस्ट वाली। मुझे कई बार ऐसी फीलिंग आ रही है कि दोनों जान पूछ कर मुझे तंग कर रहे हैं, इतना नहीं हो सकता अनजाने में। चलो यार एक और चेस्ट और उसमें भेजा है जाला। जाला कौन भेजता है चेस्ट के अंदर। और यहाँ पे आयरन को माइन करने के लिए मैं स्टोन पिकेक्स बना के लाया हूँ। अब तक मेरे पास सिर्फ लकड़ी वाली पिकेक्स थी, अब तो ये दोनों हद पार कर रही है, स्लैब लगाने में नहीं दे रही मुझे। चलो एक बार कोऑर्डिनेट्स ऑन करता हूँ यार। नहीं नहीं यार ये सफेद क्यों आ गई यहाँ पे, नीचे गिरा दिया उसको हवा में वो बेचारी। मैंने अपनी नंगी आंखों से इतना घिनौना काम देखा जो सफेद ने किया इस काली के साथ। इसको यहाँ पहाड़ से खाई से नीचे धक्का दे दिया इसने काली को, और सोच रही है किसी को पता नहीं चलेगा। मेरे सामने ही दिया। सोचा कोऑर्डिनेट्स ऑन कर देता हूँ, एक सेकंड लगेगा, तब तक इसने काली निपटा दी इस दुनिया से। और यहाँ पे मैंने बिर्च के पेड़ का बीज लगा दिया है, और यहाँ दूसरी तरफ लगा देता हूँ ओक के पेड़ का बीज। ओक के पेड़ के बीज तो मेरे पास बहुत ज़्यादा है, पर ब्रिज का इकलौता पेड़ है वो। चलो पेड़ को तो ये कम से कम धक्का नहीं दे पाएगी। ये बहुत ज़्यादा परेशान हो रखी है, बहुत ज़्यादा मचल रही है ये। तो मुझे इसके लिए एक बाड़ा बनाना पड़ेगा, या छोटी सी जेल मान लो सिंपल भाषा में। काश ये आइडिया मुझे एक दो मिनट पहले आ जाता तो एक नन्ही सी जान बच जाती, नहीं तब भी ये धक्का दे सकती थी जेल के अंदर ही, क्योंकि मैं इसको बस एक ही तरफ बाड़ा लगाऊंगा यहाँ पे, बाकी तरफ खुला ही रहेगा और ये खुद तो कूदेगी नहीं, समझदार है। चाहे ना भी हो, अब कूदने वाले को कौन रोक सकता है। मैं नहीं चाहता यहाँ पे कोई क्रीपर या कोई ज़ॉम्बी वॉम्बी पैदा हो जाए, तो एक दो टॉर्च तो मुझे यहाँ पे लगानी पड़ेगी। अरे इसको ऊपर लग, साइड में क्यों लग रही है, यहाँ पे सही है।
अब बढ़िया से लग रहा है। और यहाँ दोस्तों मैंने एक चीज़ नोटिस की है, पहले कोयले से आठ टॉर्चेज बन जाती थी, पर अब सिर्फ़ चार ही बन रही है। हो सकता है माइनक्राफ्ट की नई अपडेट हो, ये या सिर्फ़ मेरे साथ ही हो रहा है, या वो आठ टॉर्चेस वाला ज़माना कब का चला गया। अरे भाई देखते देखते पेड़ उग गया और मज़ा आ गया।